सो हे गाइस, स्वागत है आपका मेरी वीडियो में। तो भाई हम बात करने वाले हैं झूठ की दुनिया की, भूत की दुनिया, कुछ भी कह लो यार, मतलब क्या ही बोलें, समझ नहीं आता मेरे को तो खैर इस औरत का। और काफ़ी लोगों की डिमांड थी कि हरियाणवी में बोलना, और जैसा कि मैंने कल एक वीडियो में बोला था कि मैं हरियाणवी में पॉडकास्ट लाऊंगी, तो आज मैंने जब झूठी की सेकंड वीडियो देखी तो उसमें वो जो है ना हरियाणवी में बोल रही थी। अच्छा, सेकंड वीडियो से पहले मैं उसकी पहली वीडियो की बात करूँ तो उसमें वो कुछ ऐसे कह रही थी कि ब्रेकअप हो गया, दिल टूट गया मेरा, मैं दिल तोड़ के तुम कहाँ जाते हो, फलाना ढिमकाना, पता नहीं क्या क्या उसने लगा रखा था। उसमें ये वो बोल रही थी कि भाई मेरे तो बहुत ब्रेकअप्स हुए हैं आज तक लाइफ में, मतलब यार इतने कितने ब्रेकअप्स हुए यार, इतने कितने बॉयफ्रेंड रहे तुम्हारे। लेकिन उन्होंने बताया कि अठारह साल में मेरा पहली बार ब्रेकअप हुआ था, ठीक है, तब तो मैं बहुत छोटी थी, ना समझ होता है अठारह साल का इंसान ना, उसको कोई समझ थोड़ी ना होती है कि भाई क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, सामने वाला इंसान कैसा है कैसा नहीं। फिर तुरंत उसके बाद बोलती है कि भाई मेरा जो दूसरा ब्रेकअप हुआ वो तो मेरे हस्बैंड जब चले गए, उसको आप ब्रेकअप ही समझो एक तरीके से, है ना। कभी ब्रेकअप बोलती है, कभी उस चीज़ को जो है कुछ और बोलती है, मतलब इसको नहीं पता लगता क्या है। लेकिन जब ये सब बातें करते करते ये जब रियल मुद्दे पे आई ना, रियल मुद्दा इसका ये था कि लोगों पे विश्वास करना। और एक्चुअली मैं क्या हूँ कि ना मैं बहुत जल्दी विश्वास कर लेती हूँ लोगों के ऊपर, ट्रस्ट कर लेती हूँ, और लोग मेरा ट्रस्ट तोड़ के चले जाते हैं। भाई वो कौन लोग हैं जो ट्रस्ट तोड़ के जाते हैं, कम से कम नाम तो बताओ। अब कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद ये इनडायरेक्टली जो है डॉक्टर के लिए बोल रही थी, क्योंकि एक डेढ़ महीने से जो ये प्यार में पागल थी ना, तो और बाद में जो सब एकदम से अचानक हुआ डॉक्टर के लिए इसने लास्ट एक वीडियो बनाई, जो कि उसके बाद इतना सारा बवाल खड़ा हुआ, और उसके ऊपर एक काफ़ी लोगों ने कमेंट भी किए, इवन पड़ोसी तक आए कमेंट करने, उन्होंने ऐसे कुछ कमेंट्स किए कि भाई इसने जो है डॉक्टर को माफ़ीनामा दिया है लिख के, ये चुप हुई है वरना इस कंटेंट को ये बंद ही नहीं करने वाली थी। लेकिन फिर उसके बाद इसने ऐसी पलटी मारी, ऐसा गेम घुमाया कि ये तो मेरी एक इमेजिनेशन है, मैं तो इमेजिन करती हूँ अपने पति को, और कौन से पति को जो पति नहीं है मैं उसको इमेजिन कर रही हूँ, आप लोग समझ ही नहीं पा रहे हो मेरी बात को। जैसे कल इसने रात को जो है पागलों वाली हरकतें करी, उसमें एक्टिंग दिखा रही थी कि पति जी आ गए हैं, आइए मैं आपके लिए चाय बनाती हूँ, जिसमें इसने चाय बनी और बिना छनी चाय एक स्टील के गिलास में डाल के और फालतू के वहाँ पे एक्टिंग ये कर रही थी, जबकि सामने कोई इंसान था ही नहीं। काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे कि शायद अपने पापा के लिए चाय बनाई है, मुझे नहीं लगता था शायद इसने किसी के लिए वो चाय बनाई थी, सिर्फ और सिर्फ कंटेंट बनाने के लिए इसने वो चाय बनाई थी। फिर जहाँ बोल रही थी कि मेरे पति तो इतने साफ़ सुथरे हैं, इतने अच्छे हैं, मैं क्या ही बताऊँ, वो मुझसे नाराज़ भी इसीलिए होते हैं ना कि मेरी गैस इतनी गंदी रहती है, मेरे गैस और मेरा घर भी तुम देख रहे हो कैसा फैला ही रहे, तो उनको इस चीज़ टाइप की ना चीज़ें पसंद नहीं है, तभी जो है वो मुझसे नाराज़ रहते हैं। तो बहन साफ़ कर लिया कर, कौन बोलता है इतनी गंदगी करने के लिए कि घर में कीड़े ही पड़ जाएं तेरे, साफ़ क्यों नहीं करती तू, इतना टाइम तेरे पास एक्टिंग करने का है, तो वो वही टाइम जो है अपना ट्राईपोड में ये अपना कैमरा लगा के अपने घर की सफाई क्यों नहीं कर लेती? थोड़े दिन पहले सबने देखा था कि इसकी माँ के घर में कीड़े पड़ गए हैं, वो भी बहुत तगड़े वाले, गंदे गंदे। मतलब एक ब्लू कलर की चीज़ इसने दिखाई थी, वो तो मतलब समझ से ही बाहर थी। लोगों ने <laughs> इतना दिमाग लगा लिया था कि भाई ये क्या हो सकता है ब्लू कलर का, ऐसा क्या सड़ गया कि ये ब्लू कलर का बन गया, लेकिन वो नहीं पता लगी। तब ये बोल रही थी कि मैं घर की सफाई करूँगी। अब इसकी मम्मी भी चली गई है, वैसे ये बोलती है कि मेरी मम्मी सफाई नहीं करने देती घर की, है ना। अब तो इसकी मम्मी शादी में चली गई है, अब ये उस घर की सफाई क्यों नहीं करती, कोई इससे पूछे क्यों नहीं करती। मतलब फालतू की बकवास, फालतू के कंटेंट दिखाने से मतलब है। फिर उसके बाद ये बोलती है कि लोग मुझे हेट कमेंट्स करते हैं, मैं लोगों से परेशान हो चुकी हूँ, कैसे लोग, इनकी सोच कैसी है। यार तुम अपने कंटेंट क्यों नहीं सुधारती, लोगों की सोच तो अपने आप सुधर जाएगी। लेकिन नहीं, उस चीज़ पे ये कभी काम करेगी ही नहीं। आज जो इसने सेकंड वीडियो डाली वो तो और ज़्यादा बेवकूफ़ी वाली डाली, जहाँ पे ये मतलब इमेजिन कर रही है कि सामने कोई इंसान है और वो शराब पी के आ गया, जिसमें ये बहुत गंदा गंदा बोल रही है, तू आ कैसे गया मेरे घर में, निकल जा मेरे घर से, निकल जा। यार चलो इमेजिन कर रही है तू एक पति को, तो क्या पति को तू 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 करके बोलेगी वहाँ पे कि तू निकल जा, तेरी हिम्मत कैसे होगी, फ़ोन क्यों नहीं उठाता तू, ये क्यों नहीं करता, वो नहीं करता। मतलब मैनर्स तो इसका मतलब पहले ही नहीं है तेरे अंदर। अभी तो पति नहीं है, अगर पहले थे तो तू तब भी उसकी रिस्पेक्ट नहीं करती होगी, कैसे ही बोलती थी तब भी कि तू कैसे आ गया, तू तू करके। घर में जो है सामान उठा उठा के फेंक रही है, कभी एक बर्तन फेंक दिया, कभी सिराना फेंक रही है, चिल्ला रही है इतने ज़ोर ज़ोर से, पता नहीं घर में बच्चा था कि नहीं था, भाई डर रहा था नहीं डर रहा था। मतलब यार क्या करना चाहती है, अगर तेरे को एक्टिंग ही करनी है तो कहीं जाके इंटरव्यू क्यों नहीं दे के आती भाई। एक्टिंग अगर करनी है, किसी इसी फील्ड में जाना तो वहाँ जाना। यार कंटेंट क्या दिखा रही है तू इतने गंदे गंदे। तो ये नशेड़ी किसने बात करी तो काफ़ी सारे लोगों ने वहाँ कमेंट भी करे कि ले आई दोबारा से कंचन का कंटेंट चुरा के कि वो अपने पति को नशेड़ी नशेड़ी बोलती है, आज फिर तूने उसका कंटेंट चोरी कर लिया, क्योंकि पहले भी चूड़े वाले, लहंगे वाले, ये सिंदूर वाले, मंगलसूत्र वाले सारे कंटेंट उसके चुरा के लाई। और ये ये कंचन ने अपनी वीडियो में बोला भी था। अरे कंटेंट तो कंटेंट, चलो कंटेंट बना रही है, लेकिन इसने क्या बोला कि मैं इमेजिन कर रही हूँ, आप शायरी नहीं पढ़ते कि शायरी जब शायर जो होता है ना वो इमेजिन करके ही तो शायरी बनाता है, तो मैं भी कंटेंट, यार मतलब कंटेंट भी ऐसा क्या सोचा तूने, इमेजिन करा कि पति शराबी है, अच्छा पति क्यों नहीं सोचा? मेरे तो ये समझ में नहीं आ रही बात कि भाई अच्छा पति क्यों नहीं सोचा, बढ़िया लायक है जो तेरे तेरे को सुधार दे, जो तेरा घर इतना गंदा रखता है वो तेरे, मतलब गंदा ही पति क्यों सोचा कि दारू पी के तेरे घर में आ गया, तेरे से पैसे मांग रहा है, कमाता धमाता नहीं, और तू रो रो के वीडियो बना रही है, बस उसको पैसे चाहिए जब भी वो आ गया, और फिर उसमें से भी बकवास कर रही है कि बच्चे पे क्या असर पड़ेगा, फलाना और ढिमकाना। ऐसी चीज़ पे अगर लोग कमेंट कर दें तो वो तेरे हेटर्स हो जाते हैं, उनको तू हेटर्स बोलती है। वैसे तू बोलती है मैं सबकी बेटी हूँ, सबकी बहन हूँ, अरे बेटी बहन है तो लोगों की बात भी तो माना कर, कंटेंट में सुधार ला, ये फालतू की क्या बकवासबाजी दिखाती है तू। मैंने तो भाई अपनी ज़िंदगी में व्लॉगर तो देखे, पर इस तले तले सही बताऊँ इसने इतनी हद क्रॉस कर रखी है यूट्यूब पे, कोई कहने की हद नहीं। मतलब ना इसका बाप ना इसका भाई कोई एक्शन ही नहीं लेते, मतलब या कति खुली छोड़ रखी है यूट्यूब पे, इसका जो जी करे वो दिखावे, जो जी करे वो करे।
और इसने हरियाणवी बहुत अच्छे से समझ आवे, ठीक है, क्योंकि आज इसने अपनी उसमें हरियाणवी बोली है। जो इतना हरियाणवी समझ आती हो ना, थोड़ा सुधार कर ले थोड़ा दिमाग में, ठीक है। मैं एक कम्युनिटी लगा रखी थी कि भाई जिसके बाल गुच्छों में झड़ते हो ना, तो क्या नाम लेते हैं उसके, तो ना कोई काला ही जादू कर रखा है उसके ऊपर, किसी ने कुछ कर रखा है, हैं, और डॉक्टर भी ठीक नहीं कर सकता इसको। तो फिर भाई तू क्यों गई थी डॉक्टर धोरै, तू के करान गई थी? तू भी तो बाला का इलाज करान गई थी, तन्ने वो उपाय करके क्यों अपने बाल ठीक नहीं कर लिए? नू बता, तू दुनिया ने इतना ज्ञान बांटा है कम्युनिटी लिख के, तन्ने अपने बाल क्यों नहीं ठीक कर लिए? तू करण के गई थी डॉक्टर धोरै जब? मतलब यूट्यूब पे यार ये सब देखना रह गया। पहले तो नू सोचा करते कि भाई कोई बढ़िया सीखण की चीज़ मिलेगी, कोई लेडीज़ होती थी रेसिपी देखती थी, भाई ये सीखना है, इस तरह ये रेसिपी मिल जाएगी, किसी ने घूमण की वीडियो मिल जाएगी देखण की, घर बैठे बैठे चलो जी शिमला सर्च कर लो जी क्या है घूमण का, कोई कुछ देखता था कोई कुछ। लेकिन भाई अब तो ये मतलब कि रोज़ के ये टंटे देखने बाकी रह गए हैं आड़े। और चाहे इसने कितना ही समझा लो, कती नहीं समझे, कितना मर्जी समझा लो, चाहे कोई गलत कमेंट कर दे, मतलब इज्जत भी, इज्जत की भी कोई चिंता नहीं है। लोग कमेंट कर जा करे जाओ, अरे डॉलर बना है ना, डॉलर का मतलब बस, बाकी दुनिया कराओ अपनी इसी तीसी। एक सच छुपाण खातर दुनिया भर के इसने झूठ बोल दिए डॉक्टर के सच छुपाण खातर, है ना। जब ये इतनी सच्ची होती, इतनी बढ़िया होती ना, तो डॉक्टर की वीडियो रखती और उसके बाद जो है उस पर एक्सप्लेनेशन देती लोगों ने कि भाई मैंने क्यों डाली थी, के चक्कर था। कद डॉक्टर का नाम छुपाण खातर कदे जुबिन लपेटे में ले ले है, कदे शाहरुख खान लपेटे में आ गया। भाई जुबिन धोरै लोग जाओगे के कमेंट करन तेरे खातर के भाई तू के गंदगी मचान लग रही है उसके नाम पे। और भाई वो तो ऑलरेडी जो है ना मेरे ख्याल एंगेजमेंट हो रखी है, उसका रोका वोका हो रखा है, उसकी तो वैसे ही गर्लफ्रेंड है, है ना। तू के उसके चक्कर में पड़ रही है यार, छोड़ दे इन मानसा ने, एकली औरत है, ठीक है, और कोई दिक्कत नहीं है, शादी करनी है शादी कर, है ना। इसके भाई तक पहुंचाओ भाई के बोले इसके भाई को जाके कि भाई इसकी शादी कराओ अगर इसको हस्बैंड की नीड है, और कोई इसमें बुरी बात नहीं है। कोई विधवा अगर होती है तो उसको दूसरी शादी करने का पूरा हक है, लेकिन सोशल मीडिया पे विधवा के नाम पे ये सब लटोटर बिल्कुल ना करें। तो गाइज़ आप लोगों का क्या कहना है इसके बारे में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलना। और हरियाणवी किस किस को समझ में आई वो भी नीचे कमेंट करके जाना। सो बाय बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।